Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे एक्सरसाइज 9.3 से क्वेश्चन नंबर 11। इन फिगर 9.27, ये फिगर आप देख रहे हैं, A B C D E is a pentagon. A B C D E ये एक पेंटागन है। A line through B parallel to A C, एक लाइन बी से बनाई जो कि ए सी के पैरेलल है, meets D C produced at F. ये डी सी को मिल जाएगी जब इसको एफ तक बढ़ाया, बी से एफ तक लाइन खींची, यहाँ डी सी से जब इसको बढ़ाया तो ये एफ पर मिल गई। शो दैट, आपको शो करना है। नंबर वन, ए सी बी का एरिया ए सी एफ के बराबर है। ये ए सी बी ट्राइंगल, ये ए सी एफ ट्राइंगल, दोनों का एरिया बराबर दिखाना है। नंबर टू पर A E D F, A E D F, ये सारा का सारा यहाँ तक का एक quadrilateral is equal to A B C D E, A B C D E इस पेंटागन के एरिया के बराबर दिखाना है। चलिए शुरू करते हैं। फिगर मैंने बना रखी है क्वेश्चन के अंदर, गिवन थोड़ा समझ लीजिए। ए बी सी डी ई एक पेंटागन है, ए बी सी डी ई, यहाँ पे B F parallel to A C है। ये जो बी एफ है ये ए सी के पैरेलल है, बुक की लैंग्वेज में लिखा हुआ है, तो ये आपको गिवन में लिखना है क्योंकि इसका आपका यूज होगा। और D C produce to F, और डी सी को एफ तक बढ़ाया गया है। चलिए नंबर वन पे ध्यान देते हैं। हमें देखना है A C B, A C B triangle मेरा ए सी बेस के ऊपर है और यहां पर ए सी एफ, ए सी एफ भी ए सी बेस के ऊपर है। अब दोनों का बेस तो सेम है और दोनों के दोनों जो है ना पैरेलल लाइंस जिनके बीच में आ रहे हैं ना वो भी सेम पैरेलल लाइंस है। तो नंबर वन रिजल्ट तो मुझे डायरेक्ट ही मिल गया। तो फर्स्ट के लिए मैं कर रहा हूं कि triangle A C B and triangle A C F lie on the same base, ये सेम बेस है AC, and between same parallels, ये सेम पैरेलल्स हैं AC and BF। तो जब ऐसा होता है कोई भी दो ट्रायंगल सेम बेस के ऊपर हो और सेम पैरेलल लाइंस के बीच में लाई करते हो तो उनका एरिया बराबर होता है। तो therefore area of ACB is equal to area of ACF। ये मेरा नंबर वन रिजल्ट शो हो गया। अभी नंबर टू में जो मुझे दिखाना है ना ए ई डी एफ और यहां पर A B C D E, इसमें क्या है, फिगर पे ध्यान दें आप। ए बी सी मैंने अभी भी दिखाया यहाँ पे, ये जो ए सी बी है, अगर इसके अंदर मैं ये बाहर वाला ये जो ए ई डी सी है इस पे ध्यान दें जिससे मैं शेडिंग कर रहा हूँ। अपने नंबर वन रिजल्ट के अंदर अगर मैं दोनों तरफ ये जोड़ देता हूँ ना, ये जो शेडिंग पार्ट है, तो मेरा ये सेकंड वाला ही रिजल्ट आ जाएगा और यही मेरे को करना है। तो सेकंड के लिए क्या है, पहले तो मैं ये लिखूंगा as area A C B is equal to area A C F, ये तो बराबर है। अब दोनों तरफ मैं ये शेडेड वाला पार्ट इसके अंदर ऐड करता हूं, तो लिखूंगा adding area A E D C on both sides, दोनों तरफ जोड़ना है ये। तो ए सी बी के अंदर, ए सी बी के अंदर ये है ए सी बी, ए सी बी ये वाला ट्रायंगल जिसको मैं ये मैंने तीन लाइन डाली है जिसके अंदर, इस ट्रायंगल के अंदर ये शेडेड पार्ट जोड़ना है, area of A E D C is equal to, पहले यहीं का रिजल्ट लिख लेते हैं। देखिए जब ए सी बी के अंदर आपने ये शेडेड पार्ट जोड़ा तो क्या बन गया पूरा, यहीं से देख लें A B C D E, ये पेंटागन बन गया ना पूरा, और ये दिखाना ना आपको एक साइड में, तो ये बन गया area of A B C D E. अब यहाँ पे आए, area of A C F में प्लस करना है area of A E D C, A E D C. अब फिगर पे देखें, ये ए सी एफ है जिसे मैं ये ऐसे जिस पे मैंने किया है, ये, ये ए सी एफ है। ए सी एफ के अंदर ये शेडेड पार्ट जोड़ देते हैं, तो ये दोनों फिगर्स मिलके क्या बन गई, ए ई डी एफ बन गया ना, ए ई डी एफ। तो area of A E D F, यही दो चीजें आपको शो करनी थी भाई। ए ई डी एफ का एरिया आपको बराबर दिखाना था A B C D E के, ये A B C D E आ गया। तो इतना आसान सा एक क्वेश्चन था। तो इसी वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।